Hello everyone, welcome to another new video. काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट होता है कि हमारे पास कोई अच्छा सा कैमरा नहीं है, हमारे पास कोई डीएसएलआर कैमरा नहीं है, हम वीडियोस तो बनाना चाहते हैं लेकिन वीडियोस बना नहीं पाते, हमारे पास कोई अच्छी क्वालिटी का कोई भी सोर्स नहीं है। तो मैं आप सबको बता दूं दोस्तों, आजकल सभी के पास एक चीज़ कॉमन है और दोस्तों वो है स्मार्टफोन। स्मार्टफोन आजकल जितने भी कंपनी के आ रहे हैं उनकी कैमरे की क्वालिटी काफ़ी हद तक अच्छी आती है। खूब सारे कैमरे काफ़ी अच्छे आते हैं, मतलब फुल एचडी होते हैं। कुछ कुछ कैमरे तो आजकल फोर के भी आने लग गए। तो दोस्तों अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाए, हल्की सी क्रिएटिविटी करें अपने दिमाग के अंदर, तो आप अपने स्मार्टफोन के अंदर ही काफ़ी अच्छी फुटेज ले सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। दोस्तों आपके कैमरे के अंदर जो बाय डिफ़ॉल्ट कैमरा आता है, मतलब कि गाइस जो कैमरा कंपनी ने साथ में दिया हुआ होता है दोस्तों, उसके अंदर इतने इतने तरह के एडवांस फीचर्स या फिर एडवांस ऑप्शन नहीं होते। जैसे एक्सपोजर का, हालांकि एक्सपोजर का होता है पर इतनी प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर सकता। पर दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा सॉफ्टवेयर कैमरा जिसकी मदद से आप काफ़ी अच्छी तरीके से शूट कर पाएंगे। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ ओपन कैमरे के बारे में। दोस्तों ओपन कैमरा एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो गाइज काफ़ी हद तक प्रोफेशनल है, मतलब इससे आप काफ़ी प्रोफेशनल शूट कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर को आपको सिंपल सा फ्री में गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है।
प्ले स्टोर से ओपन कैमरा डाउनलोड करना है, मैंने पहले से कर रखा है। और दोस्तों इसका है कुछ इस तरह का इंटरफेस देख सकते हैं आप। सबसे पहले गाइज आपको कॉर्नर के ऊपर ये जो सेटिंग दी हुई है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर पहला ऑप्शन है इसका फेस डिटेक्शन, इसको आपको ऑन करना है, जिससे गाइज कैमरा आपके फेस को प्रॉपर डिटेक्ट कर पाएगा। और दोस्तों उसके बाद नीचे और दोस्तों इसके बाद नीचे जाना है और यहाँ पर है वीडियो सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक करना है। और सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा आपको दोस्तों वीडियो रेजोल्यूशन, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको रखना है फुल एच डी। और आप देख सकते हैं इसके इसमें आपको फोर के की क्वालिटी भी मिलती है। पर दोस्तों फोर के की क्वालिटी कुछ एक कैमरे ही सपोर्ट कर पाते हैं, अदरवाइज़ गाइज भले आप फोर के के ऊपर क्लिक कर दोगे आपकी फुल एच डी की क्वालिटी ही आपको मिलेगी, इसलिए आपको हमेशा इसको फुल एच डी रखना है। उसके बाद दोस्तों ये जो आपको दिख रहा है स्टेबलाइजेशन, इसको गाइज हमेशा ऑन रखना है, जिसके गाइज आपकी फुटेज काफ़ी अच्छी तरह से स्टेबल हो पाएगी और आपकी शेकी वीडियो नहीं आएगी। इसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर है ऑडियो सोर्स। कैमरे से आप डायरेक्ट शूट कर रहे हैं और आपकी वॉइस रिकॉर्ड करनी है तो आपको रखना है यहाँ से कैमकॉर्डर। और अगर आपने कोई माइक लगा रखा है या फिर कोई बोया का माइक लगा रखा है और उसको अगर आपको सपोर्ट करना है तो दोस्तों आपको लगाना पड़ेगा ऑप्टिमाइज फॉर वॉइस रिकग्नाइजेशन। इससे दोस्तों आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी वॉइस की मिलेगी। उसके बाद दोस्तों आपको आ जाना है बैक और यहाँ से आपको मिलेगा एक्सपोज़र। ये देख सकते हैं आप, एक्सपोज़र को आप जितना चाहे उतना बढ़ा सकते हैं। इसको आप लास्ट बत्तीस सौ तक ले जा सकते हैं। अगर आप नाइट में शूट कर रहे हैं तो इसको आप हाईएस्ट बढ़ा सकते हैं। अगर आप दिन में शूट कर रहे हैं इसको घटा सकते हैं। सजेस्ट करूंगा कि आप हमेशा इसको 200 या 400 के आसपास रखें, क्योंकि यहाँ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है। लॉक वाला देख सकते हैं, ये है दोस्तों एक्सपोज़र। हालांकि यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट है तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही सब्जेक्ट के ऊपर फोकस होता है आप इसको लॉक को क्लिक करना है, जिससे गाइज ये एक्सपोज़र लॉक हो जाएगा। और दोस्तों आपका वीडियो ना तो वाइट होगा ना ब्लैक होगा, और हमेशा कैमरे का फोकस आपके फेस के ऊपर रहेगा जहां पर आपने इसको लॉक कर रखा है, यानी कि एक्सपोज़र लॉक होता है।
सो दोस्तों उम्मीद है आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर इस वीडियो के ऊपर अच्छा सा रिस्पॉन्स आता है तो अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैमरे से कैसे शूट करना है, कैसे आपको प्रोफेशनल शूट करना है और कैसे आप एक अच्छा सा सिनेमैटिक और प्रोफेशनल वीडियोस बना सकते हैं। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।